हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि GATE 23 का रिजल्ट आ चुका है एंड कुछ लोगों का यहाँ पे अच्छा रैंक आ गया होगा, तो उन लोगों ने अपने रैंक के अकॉर्डिंग प्लान बना दिया होगा कि उनको जो चाहिए आइदर पीएसयू या फिर अच्छी आईआईटी में MTech, वो तो उन्हें मिल जाएगा। बट मेजॉरिटी जो ये वीडियोस देख रहे हैं उसमें से मेजॉरिटी लोग का अच्छा रैंक नहीं आया है। अब उनका क्या, अब उनको जो चाहिए था GATE से वो तो इस रैंक पे मिलेगा नहीं, तो अब आगे क्या करें, उनके पास आगे क्या ऑप्शंस है? तो करंट सिनारियो को देखते हुए मेजॉरिटी स्टूडेंट्स को दो ऑप्शंस ही देखते हैं कि आइदर ड्रॉप ले या फिर MTech ज्वाइन करें। MTech में जो ब्रांच मिल रही है उसको ज्वाइन कर ले। अब MTech ज्वाइन कर रहे हैं जो लोग, तो उसमें भी MTech पे फोकस करें या फिर MTech के साथ साथ फिर से प्रिपेयर करें। काफ़ी लोगों ने मन बना लिया होगा फिर से प्रिपरेशन करने का, तो ड्रॉप लेके प्रिपरेशन करना सही रहेगा या MTech ज्वाइन करके प्रिपरेशन करना सही रहेगा? क्या MTech के साथ प्रिपरेशन हो सकती है या फिर क्या अच्छी जगह से MTech नहीं कर रहे, I mean to से अच्छी जगह से मतलब अच्छी आईआईटी हो या फिर आ, अच्छी ब्रांच हो, मीन्स टॉप आईआईटी में बुरी ब्रांच हो या लोअर आईआईटी में अच्छी ब्रांच हो, क्या उसमें भी प्लेसमेंट होता है, राइट? इसी सभी चीज़ों का डिस्कशन इस वीडियो में अपन करेंगे। तो ये वीडियो देख के आपके मन में क्लियर पिक्चर आ जाएगा कि ये जो ऑप्शंस अवेलेबल है उसमें से आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना आपके लिए सही रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने MTech किया है आईआईएससी बेंगलोर से एंड मैंने MTech में सेकेंड ईयर में ऑल इंडिया रैंक सेवन अचीव किया। तो I I know all the process, mean to say कि all the situation how and what MTech student are facing, कि MTech के साथ प्रिपेयर क्या करना, कैसे करना चाहिए, राइट? uh, तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ कि uh, मैंने लास्ट uh, दो तीन साल में हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स को गाइड किया है एंड उस ड्यूरेशन में मैंने सारे कैटेगरी के लोगों को पर्सनली मिला हूँ मैं, right? A person who took a drop and got a good rank, a person who took a drop and fail miserably again, तो फिर बाद में जाके वो रिग्रेट करते हैं कि MTech ज्वाइन कर लेना चाहिए था, राइट? और काफ़ी सारे ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं जो फेल होके पहले से ख़राब रैंक लाए और प्रीवियस GATE स्कोर पे MTech ले रहे हैं, right? I have seen such a cases where person join MTech and prepare along with that and got very good rank as well as good placement right खराब जगह से MTech का मतलब जो टॉप आईआईटी की टॉप ब्रांच से नहीं मिलने के बावजूद लोअर ब्रांच में भी जाके प्लेसमेंट अच्छा निकाल रहा है, वैसे टाइप के लोगों को भी देखा है। तो I know the condition of the all कि भाई किसमें क्या करना चाहिए और किस मतलब किसमें क्या लोग करते हैं, क्या गलतियाँ करते हैं, जिसकी वजह से वो आइदर सक्सेस होते हैं उस पर्टिकुलर डिसीज़न में या फिर आइदर फेल होते हैं राइट तो पहले सबसे पहले आपको क्या डिसाइड करना है, उससे पहले आपको अपने लाइफ का गोल डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका लाइफ का अल्टीमेट गोल क्या है। आइदर काफ़ी सारे लोगों होगा कि उनको केवल गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए या फिर काफ़ी सारे लोग होंगे जिनको कोर जॉब चाहिए या फिर काफ़ी सारे लोग होंगे जिनको बस जॉब चाहिए, चाहे कोर हो, चाहे नॉन कोर हो, चाहे गवर्नमेंट जॉब हो, काफ़ी सारे लोगों को हाई पेइंग जॉब चाहिए राइट तो पहले डिसाइड कर लो कि आपको क्या चाहिए राइट उस हिसाब से थोड़ा इसमें आपको बेनिफिट रहेगा कि कैसे चूज़ करना है। जैसे फॉर एग्जांपल आपका लाइफ का गोल है कि आपको केवल और केवल गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए पीएसयू जॉब ही चाहिए प्राइवेट में जॉब नहीं करनी है राइट और आपका अच्छा रैंक नहीं आया, इस रैंक पे आपको पीएसयू नहीं मिल रहा है। तो फिर आपके पास दो ऑप्शन है कि ड्रॉप लेके प्रिपेयर करें या MTech के साथ प्रिपेयर करें। तो मैं मैं सजेस्ट करूँगा इन लोगों को कि अगर आप ड्रॉप ले सकते हो तो it will be better कि आप ड्रॉप लेके प्रिपेयर करो, क्योंकि MTech के साथ प्रिपेयर करोगे MTech आपको मिल जाएगा बट MTech से आपको तो प्राइवेट जॉब ही मिलेगी MTech का बेनिफिट पीएसयू जॉब में कुछ नहीं होने वाला है राइट तो MTech के साथ प्रिपेयर करोगे तो MTech भी आपका खराब हो सकता है या फिर आपका प्रिपरेशन भी खराब हो सकता है। आपको दोनों चीज़ मैनेज करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो सकता है। तो ऐसे लोगों अगर ड्रॉप ले सकते हो तो ड्रॉप लेके फुल टाइम प्रिपेयर करो, फिर से अच्छा रैंक लाओ, उस रैंक से पीएसयू में जॉब ले लो राइट बट काफ़ी सारे लोगों का ऊपर काफ़ी सारे प्रेशर रहता है कि ड्रॉप नहीं ले सकते ड्रॉप ईयर्स काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं फैमिली पे प्रेशर रहता है फाइनेंशियल लोड रहता है। तो वैसे लोग आईआईटी ज्वाइन कर लेते हैं, क्योंकि आईआईटी से फ़ीस से ज़्यादा स्टाइपेंड मिलता है एंड फैमिली मतलब MTech कर रहे हो तो ज़्यादा कुछ प्रेशर नहीं रहता सोसाइटी का राइट तो फिर वैसे लोगों को मजबूरी में MTech ज्वाइन करना पड़ता है। तो फिर वैसे लोग अगर आपको टारगेट प्रिपरेशन करना ही है तो आप MTech वैसी ब्रांच में चूज़ करो कि जहाँ पे लोड ना हो और जहाँ पे साथ साथ में आप प्रिपेयर कर सको। क्योंकि मतलब काफ़ी ब्रांचेस मतलब काफ़ी जगह पे, काफ़ी आई में, जैसे आईआईएससी की बात करो आईआईएससी में सारी ब्रांचेस में बहुत अच्छा खासा लोड रहता है, चाहे वो कोर ब्रांचेस हो, चाहे इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेस हो। बट आई के अंदर जो मेजॉरिटी इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेस रहती है, उसमें लोड रिलेटिवली काफ़ी कम रहता है। और कुछ आई में, जैसे स्पेसिफिकली मैं बात करूँ कि आईआईटी दिल्ली है तो आईआईटी दिल्ली का लोड थोड़ा कम रहता है as compare to other I and I T Kanpur है तो उसका लोड काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो चूज़ अकॉर्डिंगली कि भाई आपको कौन प्रिपेयर करना है तो कौन सी आईआईटी में और कौन सी पर्टिकुलर ब्रांच में लोड काफ़ी कम है, उस हिसाब से MTech चूज़ करके स्टार्टिंग से प्रिपरेशन शुरू कर दो। मतलब कि जैसे फॉर एग्जांपल अभी ये जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ this is first week of May right तो मई, जून, जुलाई, तीन महीने पूरे हैं, अगस्त में आपका MTech स्टार्ट होगा और तीन महीने पूरे तो तीन महीने पूरे प्रिपरेशन करो, अगस्त में MTech के साथ जब जैसे शुरू हो रहा है MTech के साथ प्रिपरेशन शुरू करो मतलब थोड़ा बहुत डेली के टाइम निकाल के जैसे फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ कि आप वैसे कोई MTech ज्वाइन करें जहाँ पे लोड कम है और उसमें भी ट्राई करो कि मिनिमम सब्जेक्ट जैसे फ़र्स्ट सेमेस्टर में मेजोरिटी जगह पे इलेक्टिव्स नहीं चूज़ करने रहते बट कुछ सब्जेक्ट लेने होते हैं, उसमें मिनिमम क्राइटेरिया होता है कि मिनिमम इतनी क्रेडिट्स ऑफ़ सब्जेक्ट खत्म होनी चाहिए। तो मिनिमम क्रेडिट चूज़ कर मिनिमम क्रेडिट के लिए रजिस्टर करो, उतने के लिए ट्राई करो और फ्रेंड सर्कल वगैरह से हेल्प लेके असाइनमेंट्स वगैरह करो और एग्ज़ाम के टाइम थोड़ा बहुत पढ़ के जैसे तैसे करके पास हो जाओ राइट वो एक सॉल्यूशन है। और फिर आपको दिसंबर के फ़र्स्ट मंथ में सॉरी फ़र्स्ट वीक में फाइनल एग्जामिनेशन खत्म हो जाती है फ़र्स्ट सेमेस्टर की तो दिसंबर एंड जनवरी फिर से आप प्रिपेयर कर सकते हो फुल टाइम मतलब जनवरी में फिर से नया सेमेस्टर स्टार्ट हो जाता है बट स्टार्टिंग में थोड़ा लोड कम रहता है तो तब भी प्रिपेयर कर सकते हो। तो इसको कैसे MTech के साथ क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी होनी चाहिए लोगों की, उसके पर पूरा एक डेडिकेटेड मैं वीडियो बना रहा हूँ तो वो जाके आप ज़रूर से चेक कर लेना राइट तो अब अब आपको मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा कि आपको ड्रॉप लेना चाहिए या फिर MTech के साथ प्रिपेयर करना चाहिए only if you want to get P S U job अब काफ़ी लोगों को ऐसा रहता है कि केवल उनको कोर जॉब चाहिए। अब कोर जॉब में देखो प्लेसमेंट अगर आप देखो तो जो टॉप आई की कुछ ब्रांचेस है, वहाँ पे कोर का प्लेसमेंट अच्छा है बट लोअर आई में कोर का प्लेसमेंट उतना अच्छा नहीं है। But still I have seen the people who got placed from even in NITs even in lower NITs मतलब जैसे एनआईटी जलंधर वगैरह से भी MTech करके अच्छा मतलब टेन अबाउट टेन लाख का प्लेसमेंट लिया है। तो ऐसा नहीं है कि केवल टॉप आईआईटी की ब्रांचेस में टॉप ब्रांचेस में ही आपका कोर प्लेसमेंट होगा। बट वहाँ पे एक अनसर्टेनिटी ज़रूर रहेगी, क्योंकि जो कोर प्लेसमेंट का परसेंटेज रहेगा वहाँ पे, वो हंड्रेड परसेंट नहीं रहेगा। तो जिसको कोर प्लेसमेंट चाहिए, वो MTech ज्वाइन कर सकता है, कहीं पे भी मिलता है MTech में अपनी जिस फ़ील्ड में कोर प्लेसमेंट चाहिए, चाहे डिज़ाइन हो थर्मल हो या चाहे और कोई ब्रांच के लोग देख रहे हो उस फ़ील्ड में तो लोअर आई और इवन लो टॉप एन और इवन लोअर एन में भी कोर प्लेसमेंट होता है। पैकेज डेफिनेटली कम रहेगा एवरेज पैकेज एवरेज परसेंटेज भी कम रहेगा बट वहाँ पे जाके आप शुरू से बहुत अच्छे से प्रिपेयर करोगे, अपने सीजीपीए वगैरह भी अच्छे से मैनेज करोगे स्किल सेट एक्स्ट्रा जो सीखना है वो भी अच्छे से करोगे और फंडामेंटल्स क्लियर रखोगे तो वहाँ से भी आप अच्छा प्लेसमेंट निकाल सकते हो right even I have seen कि जो जी मर्सिडीज जैसी कंपनी अबव फिफ्टीन लाख का पैकेज लेके एन में भी जाती है लोअर आई में भी जाती है लोअर एन में भी जाती है टॉप एन में तो जाती है टॉप एन जैसे एन ट्रिची वारंगल उसमें प्लेसमेंट अच्छा है even in core even in non core right अब जिसको किसी को नॉन कोर जॉब चाहिए तो जिसको नॉन कोर जॉब चाहिए वो तो कोई भी टॉप आईआईटी में कोई भी ब्रांच ले ले। डे वन से कोडिंग सीखना स्टार्ट कर ले, उनका प्लेसमेंट हो जाएगा। मतलब आईआईटी बॉम्बे में फॉर एग्जांपल आप सबसे लोअर में लो, लोएस्ट में लोएस्ट ब्रांच चूज़ कर लो या फिर even IIT Delhi Madras IIT Kanpur और even in IISc if you choose interdisciplinary branch और कोई भी आईआईटीज है टॉप आईआईटीज उसमें जाके कोई सी भी ब्रांच चूज़ कर लो। डे वन से कोर नॉन कोर की प्रिपरेशन करो। जिसको नॉन कोर जॉब चाहिए जिसको केवल जॉब चाहिए कैसे भी करके जॉब चाहिए। Because I have seen people from even in lower branches have cracked more than thirty forty lakh package right जो डे वन से कोडिंग की प्रिपरेशन शुरू कर दो, जो प्रोफ़ाइल के लिए टारगेट करना चाहते हो आप डेटा साइंटिस्ट या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपर या फिर एनालिटिक्स की प्रोफ़ाइल है, कोई भी प्रोफ़ाइल है, जो प्रोफ़ाइल वो सीनियर आप जाओगे सीनियर से गाइडेंस आपको ज़रूर से मिल जाएगा। तो डे वन से प्रिपेयर कोई पर्टिकुलर प्रोफ़ाइल बनाना शुरू कर दो और at the end of two years you will definitely get a placement मतलब मैंने अच्छे अच्छे मतलब पूरे पूरे ब्रांचेस में भी जिसका कट ऑफ़ बहुत लो जाता है बट वहाँ पे जाके लोग अच्छे से प्रिपेयर करते हैं नॉन कोर की एंड इवेंचुअली प्लेसमेंट लेके निकलते हैं राइट जिस किसी को मतलब मेन पर्पस जो है पीएसयू फिर से प्रिपेयर करने की सोच रहे हैं जस्ट because वो सोच रहे हैं कि आई में प्लेसमेंट नहीं होता, इसकी वजह से फिर से प्रिपेयर करे पीएसयू में जाए। So that is completely wrong मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बनाए, एक आईआईटी कानपुर पे आईआईटी दिल्ली पे। वहाँ पे उन लोगों ने बात की है कि और पर्टिकुलरली मैं आईसी में हूँ तो मैंने आईसी के बारे में भी बनाया तो मैंने बात की है कि आप यहाँ पे आओगे, आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ रहेगी। इस जस्ट कि आपको प्रॉपर हार्डवर्क करना पड़ेगा जि, जिस प्रोफ़ाइल की ज़्यादा कंपनीज़ आती है उस प्रोफ़ाइल पे बनाओ अच्छे से। एंड सही डायरेक्शन में प्लेसमेंट की प्रिपरेशन करोगे तो प्लेसमेंट डेफिनेटली हो जाएगा। चाहे कोर कोर चाहिए तो कोर में भी हो जाएगा, चाहे नॉन कोर चाहिए नॉन कोर में भी हो जाएगा। और इवन प्लेसमेंट नहीं होता है तो प्लेसमेंट करवाने के और भी ऑप्शंस आपके पास ओपन रहते हैं आई के अंदर राइट तो जिस किसी को डाउट यही डाउट है कि प्लेसमेंट नहीं होता है आई में और that just because of that वो फिर से प्रिपेयर करके पीएचडी में जाना चाहते हैं तो I don't recommend them to prepare again I recommend them to focus on M Tech and फिर से प्रिपेयर मत करो MTech पे। इवन मतलब मैं बताऊँ कि MTech के अंदर प्लेसमेंट निकालना is much more easier than compete all India level and GATE में फिर से रैंक ला के फिर से पीएसयू में जाना, वो उसमें ज़्यादा कंपटीशन होती है। आईआईटी के अंदर प्लेसमेंट निकालने के लिए आपको केवल एक इंस्टीट्यूट के अंदर से ही कॉम्पीट करना रहता है। उसमें भी जो मतलब कंपनीज़ बहुत ज़्यादा आती है तो कंपटीशन एट the end काफ़ी डिक्रीज हो जाती है राइट बट किसी को अगर केवल गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए तो उनको तो फिर से प्रिपेयर करना ही पड़ेगा। तो फिर किसको MTech के साथ प्रिपेयर करना चाहिए, किसको ड्रॉप लेके प्रिपरेशन करना चाहिए, वो मैंने बता दिया। राइट तो I hope कि ये वीडियो से आपको क्लियरिटी आई होगी कि आपको ड्रॉप लेना चाहिए या फिर आपको MTech ज्वाइन करना चाहिए। So thank you so much for watching this video and मैं शॉर्टली बहुत जल्दी ये एक वीडियो बना रहा हूँ कि how to prepare with M Tech तो उसके ऊपर आप जाके देख सकते हैं वो वीडियो।